गुड मॉनिंग, जैसा कि आपको पता आप लोग के लिए हम डिली आप लोग के लिए अबजेक्टिव कुस्टिन का स्रीज लेकर करके आते हैं, चलिए आज हम लोग उनिट वन का तीसरा पार्ट करने वाले हैं, जो आज इसका आखरी पार्ट होगा, तो चलिए का यूनिट क्या है, पूछ रहा है, सिंपल सा डाइलेक्टिक कॉंस्टिन के एक वल्टों सिखाये थे, एफ नॉट वाइफ हैं, यानि फोर्स इन वैक्यूम और फोर्स इन मेडियम दोनों का रिस्यू, तो बोलो जी फोर्स वैक्यूम में इसका न्यूटन होता है, और लाइटनिंग चार्ज इस ट्रांसफर टू अर्थ, यानि अर्थ में कौन साट चार्ज ट्रांसफर होता है, सुनिए, लाइटनिंग में जो बादल होता है, याद रखेए जैसे ये बादल है, बादल में दोनों तरह का चार्ज होता है, पोजिटिव चार्ज भी नेगिट पोजटीव चार्ज के जानते हैं मास्स व्लवत योग चार्ज होता है यह होता पैनियोगि इस गहर आनसर जाएगा बी ओडिया है क्लियर है टुरह नेक्सट अगर देखें क्या बोल रहा है विच्ञा दोником सा कों सा रिलेसे gover यह चोंकि verte है तो याद कर हम सिखाये थे e vector equal to f vector y q naught यह q b लिख सकते हैं देखिए इसका answer a number next बोल रहा है electrostatic force is electrostatic force है क्या है conservation non-conservation यह सब गया है conservative और यह चलिए conservative non-conservative both end भी none of this this answer conservative clear है याद रखें एक electric force कैसा होता है conservative next अगर देखें बोल रहा है 10 to the power 6 electrons are added to a pit wall the negative charge on pit wall is यहने सुनना जिसे एक pit wall है उसमें जो electron add किया गिया है उसका number दिया गिया है 10 to the power 6 तो बोल रहा है charge कितना होगा क्यों equal to any होता है और डालने है तो negative होगा इसलिए बोल रहा है negative charge का value पूछ रहा है एन एन का value होगा 10 to the power 6 और E का value है 1.6 into 10 to the power minus 19 Coulomb अगर इसको solve करने तो 1.6 into 10 to the power minus 13 Coulomb आएगा तो देखें तो देखें 1.6 into 10 to the power minus 13 Coulomb A next बोल रहा है when electron are removed from an uncharged body the body answer देखना क्या बोल रहा है एक body है uncharged body उससे electron क्या किया रिमूब किया गिया तो क्या होगा पहला gets negatively charged ये negative charge इसमें आएगा ऐसा नहीं है gets positively charged हाँ जी हाँ positively charge आएगा gets negatively और ये तिसका answer जाएगा B next बोल रहा है when velocity of charged body increases its charge ठीक है यहने समझना दियान से एक चार्ज body है में जिनको चार्ज है और इसका velocity बढ़ा दिये महलों velocity क्या करती है बढ़ा दिये तो क्या होगा इसका चार्ज तिसके चार्ज पर कोई effect नहीं पड़ेगा क्यों कि चार्ज स्पीड से कोई मतलब उसको नहीं होता है ठीक है तिसलिए ड़ेज नौट चेंज इसका answer गया डी नमबर next क्या बोल रहा है equivalent capacity between a and b in figure इज यह figure है और इस figure में a और b के बीच equivalent capacity पोछ रहा है ध्यान से देखिएगा ऐसे दिया है अब जड़ा ध्यान से देखना है यह ए और b के बीच equivalent capacity पोछ रहा है देखो जड़ा से इस capacitor को यहां देखो एक wire है conductor है वो डारेक्ट यहां से यहां connected है इसका पोजिटिव और नेगेटिव प्लेड जो है दोनों यहां पर एक दूसरे से connect होगे यानि इसका टूटल चार पोटेंसियल जीरो यानि इसका कोई value रहा नहीं और इसका capacity हो जागा 0 यानि कुछ value रहा नहीं तब सिर्फ क्या बचा यह इसका answer जागा C A और B के बीच capacitance कितना होगा C इसका answer जाएगा A number next देखते हैं क्या बोल रहा है बोल रहा है the capacitance of a capacitor will decrease if we introduce a slab of ठीक है बोल रहा है कि capacitance जो है capacitor का घड जाएगा जब हम slab introduce कर देंगे copper, aluminium, zinc, none of this सुनिये द्यान से किसी भी capacitor के plate के बीच में अगर slab डालेंगे तो याद रखिएगा उसका capacity कभी घटने वाला तो नहीं है तो वह हमें सब बढ़ेगा ही और पूछरा कभ घटेगा decrease कभ होगा तो why decrease कभी नहीं होगा तो इसका answer जाएगा none of this d number next चलिए देखते ह question क्या बोल रहा है the potential of an electric apple is maximum when it makes an angle theta with electric field the value of theta is यानि सिम्पल सा theta का value पूछरा जब यह maximum होगा तो सिम्पल सा आप potential energy का formula पढ़े ते minus P cos theta याद होगा minus P cos theta ती imagine करो theta का value अगर हम 0 माल लेते हैं समझी देहां से theta का value 0 तो सोच जीरो cost 0 value 1 यह maximum value आ जाए अगर सोच जब होगा जब 0 degree होगा यानि सी नमर next बोल रहा है choose the ऐसा unit of electric potential energy in electric potential energy का ऐसा unit तो सिम्पल सबबब यह energy है तो इसका भी ऐसा unit क्या होगा जूल clear है आगे देखते हैं बोल रहा है potential gradient is equal to समझी देहां से potential gradient यानि potential को हम distance के respect में differentiate करेंगे जिसको बोलेंगा potential gradient जिसको electric field विकाता है clear है तो सिम्पल सब्सक्राइगा यह क्योंकि negative potential gradient होता है आपका electric field तो वही है minus dby dx next बोल रहा है which of the following is correct for the capacity of a parallel plate capacitor बावो parallel plate capacitor का capacity इसका formula हम पढ़ाये थे a epsilon not by d देखिया है a epsilon not by d a number next क्या बोल रहा है choose the vector physical quantity यानि इसमें चुनना है कौन सा वैक्टर electric flux scalar electric potential scalar electric potential जी यह भी scalar electric intensity हाँ यह सकलर यह वैक्टर एक्टर यहाँ पर electric intensity के ज्यादा अच्छा रहता electric field intensity लिखना चाहिए लिकना option में यहीं यहीं करना हुआ कोई दिख्कत नहीं next बोल रहाँ दा सर्फेस देंसिटी अफ चार्ज इच मीजर ठेक है द्यांसे दिखिये सर्फेस देंसिटी यानि चार्ज यानि चार्ज पर युनिट एरिया इसको पलते है surface इसको किसमें मीजर करेंगे बाइच चार्ज का युनिट है कुलाम और एरिया का है मीटर स्क्वार तो सिंपल से इसका युनिट हुआ कुलाम पर मीटर स्क्वार देखिया अफसर भी नमर next क्या बोल रहा है the electric potential of earth is taken edge समझिएगा earth का electric potential कितना लेते हैं लेते हैं याद रिखिया earth का electric potential हम लोग कितना मनते हैं 0 next the value of electric potential at a distance r from a point charges simple सा point charge का formulas याद होगा 1 by 4 pi epsilon not q by r होता है clear है यह electric potential value तो देखिये ए नमर next बोल रहा है electric capacitance of earth of radius r यानि और थ है तो earth is spherical होता है अगर उसका radius r है तो उसका capacitance होगा 4 pi epsilon not into r ठीक है यहनि इसका answer जाएगा b number next क्या बोल रहा है electric potential is equal to electric potential किसके बराबर होता है तो electric potential याद करो पड़ा है तो w by q यहनि इसका answer b ठीक है next बोल रहा है one farad is equal to one farad किसके बराबर होगा तो याद रहा है one farad equal to होता है one coulomb per volt clear है one coulomb per volt इसका answer यह b next potential energy of charge conductor is ठीक है charge conductor का potential energy कितना होगा तो आप पड़ायते half cv square कितना half cv square इसका answer चला गया b next देखते हैं बोल रहा है torque acting on electric diapole moment p vector placed in electric field intensity vector torque बोच रहा है तो torque equal to हम पड़ायते p vector cross e vector p vector cross e vector clear है देखिए है option इसका answer यह a number next अगर देखें क्या बोल रहा है the equivalent capacity between a and b in the given figure is यह figure है इसमें a और b के बीच हमको equivalent capacity पोच रहा है द्यान से देखिए इस figure को हम फिर से बनाते हैं अच्छा से clear देख सके आपको यह है आपका six micron farad यह भी six micron farad और यह भी six micron farad और a और b के बीच निकालना है समझी जरा ध्यान सी यह दोनों series में और series में अगर मालों जितना capacitor रहा है उसका value अगर same रहे capacity का तो क्या किजिएगा किसी एक का value लिजिएगा six जिसे दोनों में किसी एकका लिना value six और कितना है दो है बाइटों कीजिएगा यहने three macron farad इस दोनों का मिला कि कितना या three और यह six three और six parallel में और parallel में सिधा सिधी जुडता है three plus six nine macron farad इसका answer चला जाएगा c number next क्या बोल रहा है 64 identical drops each of capacity of five macron farad combined to form a big drop सो चो 64 चोट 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 बूंद है उसके capacity हरेका five macron farad उसको मिल आके बड़ा बूंद बना रहे है what is the capacity of big drop सुनना capacity of big drop कभी भी निकालना हो उसका तरीका क्या c dash equal to number of drop का जोतना भी होगा small बोला drop उसका क्यूब रूट करना है one by three into a capacity जो था तो बोलो n number of drops कितना 64 उसका cube root into c c का value कितना दिया 5 macron farad आगर इसको solve करोगे 64 का क्यूब रूट करोगे फोर आएगा इन्टो 5 macron farad तिसका एंसर जागर 20 micron farad देख्या है option 2020 d number next बोल रहा है electric permittivity of free space is equal to check electric permittivity free space का simple सह 8.85 into 10 to the power minus 12 farad per meter clear है यह होता है free space का electric permittivity in epsilon not का value है 8.85 into 10 to the power minus 12 farad per meter और चलिए इस से प्रकल लास्ट कोश्चन ठीक है द्यान से देख्या क्या बोल रहा है बोल रहा है three capacitors each of capacity c are connected in series तीन capacitor हर एक capacity c है उसको series में connect किया है इसके equivalent capacity क्या होगा पोच रहा है अभी तुरंद भी इस तरह का बताए कुस्चन इसका answer आप खुद से दे सकते हैं और हम चाहेंगे इसका answer आप comment में लिखिएगा तब नहीं हमको पता चलेगा आप भी कुछ सीक पा रहे हैं इसका answer क्या होगा ठीक है comment में हम इसका answer चाहते हैं और प्लीज आप लोग reply दीजिएगा और सच बोलते हैं अगर reply देजिए comment में पाप नहीं लिखता है कोई दिक्कत नहीं होता है ठीक है चलिए आ